धान की फसल में bacterial blight रोग यानि BLB रोग प्रमुख बीमारियों में से एक होता है इसको हम नजदन दाज नहीं कर सकते हैं अगर हम इसको समय रहते नियंत्रित नहीं करते हैं तो हमारी फसल में 20-25% तक नुकसान हो सकता है कभी कभी इससे हमारी पूरी की पूरी फसल भी दोस्त हो जाती है तो इसके नियंत्रण के लिए आप कौन से उपाय करेंगे कौन सी दवाओं का प्रियोक करेंग पूरी जानकारी आपको बताएंगे से पहले आपको हम बता देते हैं कि ये इसके जो लच्छन होते हैं वो कैसे आपको पता चलेंगे इसके जो लच्छन है इस तरह से दिखाई देते हैं जो धान की पतियां होते हैं जो साइड होते हैं साइड से ये धीरे-धीरे जुलसने लगता है और उपर की जो पतियां होते हैं कौन होते हैं वहाँ पर भी ये जुलसी दिखाई देने लगती है पत्तियां पहले एक दो जुलसेंगे धब्बे बनेंगे फिर धीरे धीरे पूरी पत्तियां जुलस जाती है जिससे यह जो बीमारी है फैलती रहती है जब यह बीमारी हमारी फासल में दिखाई देने लगे तब हमें सबसे पहला जो काम करना है यूरिया का प्रियोग बिलकुल भी नहीं करना है यानि कोई भी ऐसी उरुरक का प्रियोग हम ना करें जिसमें नतरजन की मात्रा हो अगर हम उसका प्रियोग करते हैं तो ये जो रोग है ये मल्टिप्लाई हो जाता है काफी अदा विक्सित हो जाता है जिससे और अधिक हमारी समस्याइं बढ़ सकती है यह रोग अक्सर जल भरा वाले खेतों में देखने को मिलता है जो तराई इलाके के छेतर होते हैं उन में और अधिक लंबे समय तक अगर बारिस का पानी भरा रहता है तो वहाँ पर यह रोग का भेदा विक्सित हो जाता है और साथ में आप वैलीडा माइसीन या कापर आक्सी क्लोराइड ले सकते हैं वैलीडा माइसीन 200 ml प्रतेकर के हिसाब से लेना है और कापर आक्सी क्लोराइड आपको 300-300 ml प्रतेकर के हिसाब से लेना है इनको आप घोल बना लीजिए और अच्छे से स्प्रे कर दीजिए जहाँ पर जएदा प्रभाव दिखाई दे रहा है वहाँ पर आपको ठीक तरह से पत्तियों को भीगो देना है इस्प्रे कर देना है ताकि यह रोग आगे ना बढ़ सके इन दवाओं के प्रियोग के साथ साथ आप सिलिकॉन बेस चिप को 100 ml प्रतेकड के हिसाब से प्रियोग जरूर करें जो आपको लगबग 100 रुपिय का पड़ जाएगा महंगा भी नहीं पड़ेगा लेकिन जो रिजल्ट है काफी अच्छा देगा क्योंकि वो पत्तियों पर लंबे समय तक दवाओं को रोकता है और लंबे समय तक हमारी फसल में दवा का असर रहता है जिससे इस रोक से हम बिलकुल छुटकारा पा सकते हैं दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए सेर कर दीजिए चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए कोई जानकारी या सुझाओ है तो कमेंट भी आप हमें जरूर करें धन्यवाद